नमस्कार दोस्तों, जुहार, मैं बात जारखंड की कर रहा हूँ, अब की जारखंड किसका होगा? 13 नवंबर और 20 नवंबर, दो चरणों में जारखंड में मतदान होना है, एक 80 सीटों वाले इस राज में बहुमत का अकड़ा 41 है, यानि जिसके खाते में 41 सीटे आ जाएंगी, वो सरकार बना लेगा, एक तरफ भारती जनता पार्टी और आजसू का गटबंधन है, दूसरी तरफ जेमेम, कॉंग्रेस, आरजेडी और वामदलों का गटबंधन है, मौजुदा सरकार महा गटबंधन की है, जिसमें जेमेम, कॉंग्रेस और आरजेडी शामिल है, और इस बीच इंडिया गटबंधन यानि की कॉंग्रेस, जेमेम, आरजेडी और वामदल, इन्होंने अपना घोशला पत्र कह लीजिए, वो जारी कर दिया है, साथ गैरंटी जारखंड के लोगों को दी गई है, बड़े-बड़े वादे किये गए हैं, वो वादे क्या गेम चेंजर साबित होंगे, क्या वो वादे जारखंड में दुबारा हेमंत सोरेन को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा सकेंगे, ये सवाल बेहद एहम है, आज के इस वीडियो में मैं आप से इंडिया गटबंधन के उन तमाम वादों पर चर्चा करूंगा, उन तमाम वादों पर बात करूंगा, और इस सवाल को कुछ समझने की कोशिश करेंगे कि अब की जारखंड किसका होगा, तो शरुवात करता हूँ दोस्तों, आपके सामने ये दो गैरंटी है, एक गैरंटी है खाद्य सुरक्षा की, और एक गैरंटी है किसान कल्यान की, तस्वीरे सबसे पहले देख लीजिए, सोनिया गांधी, मल्लिकार जुन खरगे, राहुल गांधी, शिबू सोरेन, हेमन सोरेन, लालू प्रसाद यादो, तेजस्वी यादो, दिपांकर भटा चारया, ये तस्वीरे और उसके साथ पार्टियों के चनावचिन, कॉंग्रेस, जेमेम, आरजेडी और बामदल, गार सिलिंडर, राज्य के हर गरीब परिवार को साड़े चार सो रुपए में दिया जाएगा, अभी केंदर सरकार की तरफ से पांच किलो का राशन दिया जा रहा है, लेकिन राज्य सरकार, यानि कि हेमन सोरेन का ये बादा है, महागडबंधन का ये बादा है, कि अगर दोबा ये इनका एक बड़ा वादा है, दूसरे वादे की तरफ दोस्तों मैं बढ़ता हूँ, मैं चाहता हूँ कि बड़ी जानकारी के साथ, तफसील के साथ आप इनके वादों को समझ ये, गैरेंटी है किसान कल्यान की, धान के MSP को 2400 रुपए से बढ़ा कर 3200 रुपए करने के साथ साथ, यानि की 800 रुपए की बड़ोतरी होगी धान की MSP में, लाह तसर करंज, इमली, महुआ, चिरोंजी, साल बीज आदिके समर्थन मोल्य में 50% तक की वरद्धी की जाएगी, यानि इन फसलों की जो MSP होगी, जो कीमत होगी समर्थन मोल्य होगा, उसमें भी 50% तक की बड़ोतरी महागटबंधन करने का वादा कर रहा है, अगले वादों की तरफ चलता हूँ, शिक्षा की गैरंटी, बेहत जरूरी है, जारखंड में शिक्षा का परचार होना, लोगों को सिच्छित बनाना ये बड़ा कदम है, तो क्या है गैरंटी शिक्षा की, राज्य के सभी प्रखंडों में, यानि ब्लॉक्स में, डिग्री कॉलेज तथा जिला मुख्यालियों में इंजिनिरिंग, मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी, साथ ही रोजगार के अवसर उपलब्द कराने हेतू, और द्योगिक प्रोचसाहन नीती, य 500-500 एकड का ओद्योगिक पार्क बनाया जाएगा, यानि की हर जिले में इंडस्ट्रियल पार्क बनाया जाएगे, इसके साथ साथ ये तो शिक्षा की बात हो गई, अब शिक्षा के आगे बात होती है रोजगार की, तो रोजगार और स्वास्त की सुरक्षा में क्या कुछ करने का फैसला किया है इंडिया गडबंधन ने, जारखंड के 10 लाख युवक यूतियों को नौकरी इवं रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा, 15 लाख तक का पारिवारिक स्वास्त बीमा दिया जाएगा, यानि फैमिली हेल्ट इंशॉरेंस 15 लाख तक का होगा, ये एक वोट और गैरंटी का मसला है, और अब सामाजिक न्याय जिसकी लड़ाई इंडिया गडबंधन लंबे वक्त से लड़ रहा है, ST यानि की शेडीूल ट्राइप्स 28 प्रतिशत, SC यानि की शेडीूल कास्ट 12 प्रतिशत, OBC को 27 प्रतिशत एवं अल्प संख्यक के हितों का संरक्षन करने हेतू संकल्पित, साथ ही पिछला वर्ग कल्यान मंत्राले के गठन हेतू संकल्पित, ये वादा इंडिया के तरफ से झारखंड में किया गया और अब गैरेंटी मईया सम्मान की जिसकी चर्चा इस चुनाओं में बहुत जादा हो रही है दिसंबर दोहजार 24 से यानी की नवंबर में नतीजा और अगर सरकार आई तो दिसंबर से दिसंबर दोहजार चौबिस से मैया सम्मान योजना के अंतरगत पचीस सो की सम्मान राशी दी जाएगी अभी महिलाओं के खाते में हजार हजार रुपए की चार किष्टे बेजी जा चुकी हैं दोस्तों और अब ये वादा किया जा रहा है कि ये जो राशी होगी ये बढ़ा कर रुपए कर दी जाएगी ये वादे जारखंड में किये गए हैं ये वो तस्वीर है जिसे आप देख सकते हैं जिसमें आपको हेमन सोरेन भी दिख रहे हैं मल्लिकार जुन खरगे भी दिख रहे हैं और गैरंटी का ये पोस्टर यहां पर जारी किया गया है तमाम जो वाद का आकड़ा दे देंगे ये भी एक एहम सवाल है इस वीडियो पर दोस्तों आपकी जो भी राय हो अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और ये भी बताईएगा कि क्या ये गैरंटी भारती जनता पार्टी पर भारी पड़ जाएंगी